Hello friends, welcome to my channel Dhanashree classes. बच्चों, आज का जो हमारा सब्जेक्ट है वो है GK general knowledge class fourth, और इसमें जो चैप्टर नंबर थर्ड है वो हम यहाँ पर आज देखेंगे, अमेजिंग एनिमल्स। इससे पहले हमने चैप्टर नंबर फर्स्ट और सेकंड यहाँ पर लिया है, तो आज हम chapter number third amazing animals, चलो स्टार्ट करते हैं। अमेजिंग एनिमल्स, तो यहाँ पर क्या दिया है देखिए, from the description given below, यहाँ पर जो डिस्क्रिप्शन दिया है इसमें identify and tick the name of the animal describe. तो इसमें जो डिस्क्रिप्शन दिया है इसके साइड में दो एनिमल्स के नाम यहाँ पर दिए हैं, पिक्चर्स भी यहाँ पर दिए हैं। जो डिस्क्रिप्शन दिया है उस डिस्क्रिप्शन को हमें डिस्क्राइब करना है कि कौन किस एनिमल का ये है। ऐसे फोर डिस्क्रिप्शन यहाँ पर है और कुल मिलाकर यहाँ पर एट एनिमल के नाम यहाँ पर दिए गए हैं। तो चलिए पहले हम देखते हैं। It is the largest animal of on land. It is a plant eating animal with a trunk, long curve tusk and large ears. It is found in Asia and Africa. तो ये जो डिस्क्रिप्शन यहाँ पर दिया है किस एनिमल का है ये ये elephant का है। It is a big largest animal of land. तो हम यहाँ पर elephant को टिक करेंगे, ठीक है। ये प्लांट क्विज जिस तरह से हमारा क्वेश्चन, ये जो सॉरी प्लांट क्विज हमारा जो चैप्टर था इसमें जो क्वेश्चंस थे थ्री ऑप्शन दिए गए थे, यहाँ पर टिक करके हमें एक ऑप्शन को टिक करना था सही जवाब को। तो उसी प्रकार है यहाँ ये अमेजिंग एनिमल, मतलब ये एनिमल ही एनिमल की क्विज ही है। यहाँ पर दो एनिमल्स दिए गए हैं और जो डिस्क्रिप्शन दिया है वो किस एनिमल के बारे में दिए गए हैं वो हमें सही पहचान कर यहाँ पर लिखना है, ठीक है। इसके बाद सेकंड है the largest bird on the earth. It cannot fly but can run very fast. ये लार्जेस्ट बर्ड है अर्थ पे और कैनॉट फ्लाई, वो उड़ता नहीं, it can run very fast, वो बहुत तेज से भागता है, जोर से भागता रहता है, very fast, run fast. It its male can reach a height of up to two point seven five meters, उसके height two point seven five meter है। It is found in Africa, और ये अफ्रीका में हमें दिखाई देता है। ज़्यादातर ऑस्ट्रिच ये जो एनिमल है वही अफ्रीका में ज़्यादा दिखते हैं और ऑस्ट्रिच की हाइट ही two point seven five centimetre रहती है। और ऑस्ट्रिच जो है वो उड़ता नहीं लेकिन बहुत तेज से दौड़ता है। तो हमारा सही जवाब ऑस्ट्रिच है।
ठीक है, उसके बाद थर्ड जो है वो है it is the largest living animal. It is the largest living animal in the world. It reaches a length of up to twenty seven metre. ऐसा एनिमल है, लार्जेस्ट लिविंग एनिमल है वर्ल्ड पे, जिसकी जो लेंथ है वो है twenty seven metres and lives in the oceans, और वो ओशन में ही रहता है। यहाँ पर दो ऑप्शन है, शार्क और ब्लू व्हेल। तो जो सत्ताईस सेंटीमीटर लंबा रहता है वो है ब्लू व्हेल, और वो ओशन में ही रहता है ब्लू व्हेल। ठीक है, सही जवाब हमारा ओशन है। और उसके बाद लास्ट जो है description, a large animal with a very long neck, बहुत बड़ा एनिमल है जिसकी नेक बहुत ही लंबी है, long neck and four legs. It coat is pattern with brown patches, और उसके ऊपर ब्राउन पैचेस है। It is found in Africa, और वो अफ्रीका में हमें ज़्यादातर दिखाई देता है, अफ्रीका में ही वो एनिमल ज़्यादा रहते हैं। तो ऐसा एनिमल कौन सा है जो लॉन्ग नेक है? तो यहाँ पर दो एनिमल्स है, जिराफ और कैमल, इन दोनों की नेक भी लॉन्ग है, लेकिन यहाँ पर आगे क्या है, it is its coat is pattern with brown patches, और ब्राउन पैचेस किसके ऊपर रहते हैं, किसके शरीर के ऊपर? तो जिराफ के शरीर के ऊपर ब्राउन पैचेस रहते हैं। It is found in Africa. तो हमारा सही जवाब क्या है? जिराफ। तो हम जिराफ को यहाँ पर टिक करेंगे। ठीक है, इस तरह से हमने यहाँ पर अमेजिंग एनिमल्स ये जो थ्री नंबर का चैप्टर है यहाँ पर देखा है। सिंपल सिंपल तरीके के इसके आगे के भी चैप्टर है, बहुत ही सिंपल सिंपल और छोटे छोटे चैप्टर से हम सारे चैप्टर वन बाय वन यहाँ पर देखने वाले हैं। आप ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा मुझे कमेंट्स करके ज़रूर बताना। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक और शेयर करना, और अगर चैनल पे नए आपने इसे सब्सक्राइब करना और बेल आइकॉन ज़रूर प्रेस करना, क्योंकि बाद के भी सारे चैप्टर हम वन बाय वन यहाँ पर ले रहे हैं। तो आगे के भी हमारे दो चैप्टर पहले यहाँ पर हुए हैं, चैप्टर नंबर वन और चैप्टर नंबर टू। ठीक है, वीडियो कैसे लगा मुझे कमेंट्स के ज़रूर बताना। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।